आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं CUET के बारे में तो CUET ने लास्टी अपना रिजल्ट फाइनली पब्लिश कर दिया जो टाइम जो डेट दिया था उसमें फिर से एकस्टेंशन के बाद अल्मोस्स 16 को like midnight result published हो गया था और अब तक तो शाम हो चुके तब तक आप लोगों ने अपने अपने रिजल्स देख लिए होंगे नोटिस भी पढ़ लिया होंगे तो अभी उन नोटिस की बात करें तो जामिया का क्या नोटिस आया है ये बात करते हैं तो उसके लिए आपको जाना होगा google पर search करना होगा jmi.coe जामिया का यह आइकन है इस पर जाकर क्लिक करना होगा वेबसाइट ओपन होने के बाद जो आप यह देख रहे हैं रेड कलर से स्क्रॉल होता हुआ अगर यहां पर जामिया का कोई भी नोटिस आएगा यहां पर ही शोगा जिस तरह आपको यह बीटेक बी आरक का शोगर वह इसी तरह आपको शोगा और अगर अप्लोड करना होगा क्योंकि बहुत सारे युनिवर्सटी इसने स्कोर काड अप्लोड करने के लिए बोला है उसके बाद अदमिशन पर स्टार्ट हो परने के लिए स्कोर कर और अपका अदमिशन फॉर्म फिल करके फिर उनका अदमिशन प्रोसस स्टार्ट होगा तो अगर जामिया स्कोर काड के लिए बोलेगा तो भी यहां पर शोगा और अगर वह सिफ यह बोलेगा कि आपको अपना अप्लिकेशन आइडी देना है जैसे उसने बीटेक अब तक कि हम लोग काफी बार डिसकस कर चुके हैं अगर सिफ वह भी बोलेगा तो भी वह यहां पर रेट कर लेसे स्क्रॉल होते हुए नोटिस में शो होगा बाकि अगर आपको कोई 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 हो जामिया के से रिलेटेड जामिया ने दस कोर्स अपने सीवीटे में दिये ह हैं तो जैसे ही इसका कोई नोटिस आता है जामिया की तरफ से आपको अबडेट कर दिया जाएगा that's it for the video